बाजपा सरकार पर खूब बढ़ से इस विधायक बिलारी पेशाशन द्वारा रोके जाने को लेकर सपा विधायक प्रदेश सरकार पर जम कर बढ़ से और कहा कि रामपूर में सिक्षा के मंदिर को साजिश के तहर धाया जा रहा है ऐसा नहीं होने देगे इसके अलबा और अफ्यादब द्रिवेश चल्मा आदी लोग मौजूद रहे लोग सिक्षा किरहन करना चाते हैं अकले शाकर साब उस मंदिर को बचाना चाते हैं योगी साब उस मंदिर को तोड़ना चाते हैं हम लोग यूनिवस्टी को बचाने के लिए पूरी तरीके से राष्टे अध्रग जी का आदेश को पालन करना चाते हैं लेकिन योगी साब से घलत तरीके से रोपने की घलत तरीके से खत्म करने की घलत तरीके से बुर्डो दर चलाने की साजिशे हैं आज ये चंबे गफीर ये लोग इस बात की शहादत और गवाई है कि हम लोग उस इतारे को बचाने के लिए हरत तक जाने के लिए तयार है हरत तक काम करने के लिए तयार हैं समाजवादी पालिटी का एक एक कारेकरता रोड पर उतर कर अंदोलन करने के लिए तयार है उसकी ये गवाई है देखिए आप ये ये एलान है ये आगाज है उस सिक्षा के मंदिर को बचाने का हम कहना चाहते हैं योगी साहब से अरे व्यक्तिकत लडाई क्यों अगाज होगा उस आगाज को मत रोकिए सिक्षा के मंदिर को आगे बढ़ने दीजिए सिक्षा को आगे बढ़ने दीजिए सिक्षा के स्तर को आगे बढ़ने दीजिए एपीजे अप्तुल कलाम के ख़ाप को आगे बढ़ने दीजिए जो हमारे मदन मुहन मालविये सहाब स बढ़ने दीजिए युनिवस्टि को मत धाईए युनिवस्टि को आगे बढ़ने दीजिए इस पर सियासत मत करिए ये सियासत करने की चीज नहीं है ये पढ़ने और पढ़ने की चीज है ये सिक्षा को आगे बढ़ने की चीज है देश को आगे बढ़ने की चीज है हम लोग को सब देश हित में शिक्षा के समंदिर को बचाने लिए एक साथ यहाँ पर मौजूद है और राश्टे अधियक जी का देश अनुसार हमन समाजबाधी पालिटी का एक कारे करता रोड पर उतरने के लिए है और उस सिक्षा के मंदिर को बचाने के लिए कोई परवाना करते हुए हम लोग ये चाहते हैं कि सिक्षा के मंदिर पर कोई रायती ना की जाए